आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत है प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं धारणा सचदेव। सबसे पहले इस बुलेटिन के मुख्य समाचार। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 10 जुलाई को लाड़ली बहना योजना की दूसरी किस्त जारी करेंगे। सीधी में अमानवीय कृत्य के आरोपी को रासुका के तहत गिरफ्तार किया गया, उसके अवैध निर्माण को भी गिराया गया। खेलो MP यूथ गेम्स सितंबर माह में प्रदेश के विभिन्न शहरों में होंगे और मौसम विभाग ने 18 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी। अब समाचार विस्तार से। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा है कि लाडली बहना सेनाएँ शासकीय योजनाओं के क्रियान्वयन में मददगार और महत्वपूर्ण माध्यम बनकर महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने का कार्य करेंगी। श्री चौहान 10 जुलाई को इंदौर से प्रदेश की सवा करोड़ से अधिक लाडली बहनों के खाते में मुख्यमंत्री लाडली बहना योजना की मासिक राशि का अंतरण करेंगे। यह योजना की दूसरी किश्त है। मुख्यमंत्री इंदौर में आयोजित कार्यक्रम से पूरे प्रदेश की लाडली बहनों को लाडली बहना सेना के सदस्य होने के नाते दायित्व निर्वहन की शपथ दिलवाएँगे और संबोधित करेंगे। इसका प्रसारण प्रदेश के सभी जिलों में होगा। वे इसी दिन धार जिले में लाडली बहना सम्मेलन में भी शामिल होंगे। श्री चौहान इसके पूर्व गुना जिले में आठ जुलाई को लाडली बहना सम्मेलन में शामिल होंगे। उन्होंने कल जिला कलेक्टरों से 10 जुलाई के कार्यक्रम की जिला स्तर पर की जा रही तैयारियों के बारे में जानकारी ली। सीधी जिले में अमानवीय कृत्य को लेकर आरोपी को राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम के तहत गिरफ्तार कर लिया गया है। उसे केंद्रीय जेल रीवा में रहने का आदेश दिया गया है। कल एक अन्य कार्रवाई में सीधी जिला प्रशासन द्वारा आरोपी के कुबरी क्षेत्र में किए गए अवैध निर्माण को भी बुलडोजर चलाकर गिराया गया। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने सीधी मामले में अपराधी को कठोरतम दंड देने के निर्देश दिए हैं। इसके बाद पुलिस प्रशासन ने आरोपी पर केस दर्ज किया है। धारा दो सौ चौरानवे, पांच सौ चार एससी एसटी एक्ट के तहत एफआईआर दर्ज की गई है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने कहा है कि युवा पीढ़ी को भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के मूल्यों से जोड़ना और उन्हें स्वतंत्रता संग्राम और स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान के बारे में जागरूक करना बहुत महत्वपूर्ण है। नागपुर में कल भारतीय विद्या भवन के सांस्कृतिक केंद्र का उद्घाटन करते हुए उन्होंने कहा कि यह अच्छी बात है कि आज की युवा पीढ़ी अपने जन्मस्थान से दूर रहकर भी अपनी जन्मभूमि और संस्कृति से जुड़ी हुई है। राष्ट्रपति ने लोगों से अपने समुदाय और परिवार में अपनी मातृभाषा का उपयोग करने की अपील की। श्रीमती मुर्मू ने कहा कि जहां एक ओर हमें अन्य भाषा और संस्कृति का अध्ययन करना चाहिए, वहीं दूसरी ओर हमें अपनी मातृभाषा और अपनी मातृभूमि को भी नहीं भूलना चाहिए।
केंद्रीय गृह मंत्रालय ने अग्निशमन सेवाओं के विस्तार और आधुनिक बनाने के लिए एक योजना शुरू की है। पांच हजार करोड़ रुपए की लागत वाली यह योजना सभी राज्यों में लागू की जाएगी। मंत्रालय ने कहा है कि राज्यों में कानूनी और बुनियादी सुधारों के लिए कुल राशि में से पांच करोड़ रुपए प्रोत्साहन राशि के रूप में सुरक्षित रखे गए हैं। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने पिछले महीने नईदिल्ली में राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों के आपदा प्रबंधन मंत्रियों की बैठक में इस योजना की घोषणा की थी।
ये समाचार आप आकाशवाणी भोपाल से सुन रहे हैं। हमारे समाचारों को अब आप कभी भी और कहीं भी अपनी सुविधा के अनुसार सुन सकते हैं। ये समाचार बुलेटिन यूट्यूब, ट्विटर और फेसबुक पर A I R news Bhopal page पर भी सुने जा सकते हैं। इसके अलावा आप हमारी website news on A I R dot N I C dot I N पर या news on A I R app पर भी समाचार सुन सकते हैं।
ब्रेक के बाद समाचारों में एक बार फिर आप सभी का स्वागत है। निर्वाचन आयोग के प्रतिनिधिमंडल द्वारा राज्य में चुनाव की तैयारियों को लेकर बैठकों के अंतिम दिन कल मुख्य सचिव इकबाल सिंह बैंस और पुलिस महानिदेशक सुधीर सक्सेना के साथ बैठक की। राज्य में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव कराए जाने को लेकर विस्तार से चर्चा की गई। इसमें विभिन्न विभागों के प्रमुख सचिव शामिल हुए। निर्वाचन संबंधी तैयारियों का पूरा ब्यौरा पेश किया गया। प्रदेश में आयुष चिकित्सा शिक्षा की तीन चिकित्सा पद्धतियों आयुर्वेद, होम्योपैथी और यूनानी के विस्तार के लिए आयुष महाविद्यालयों में स्नातकोत्तर की एक सौ सतहत्तर सीटें बढ़ाई गई हैं। आयुष चिकित्सा के विस्तार के लिए राष्ट्रीय आयुष मिशन के अंतर्गत वर्ष 2022-23 में 114 करोड़ 40 लाख रुपए की राशि प्राप्त हुई थी। पिछले वर्ष शासकीय आयुर्वेद फार्मेसी ग्वालियर द्वारा एक करोड़ छत्तीस लाख रुपए और शासकीय यूनानी फार्मेसी भोपाल द्वारा इकहत्तर लाख रुपए की औषधियों का उत्पादन किया गया। रेलवे द्वारा कुछ वंदे भारत ट्रेनों के किराए की समीक्षा की जा रही है। इनमें भोपाल इंदौर और रानी कमलापति जबलपुर के साथ ही नागपुर बिलासपुर के बीच चलने वाली वंदे भारत ट्रेनें शामिल हैं। रेल मंत्रालय ने इन ट्रेनों में कम यात्री संख्या को देखते हुए किराए की समीक्षा करने का निर्णय लिया है। सितंबर माह में खेलो MP यूथ गेम्स 2023 का आयोजन किया जाएगा। खेल और युवा कल्याण मंत्री यशोधरा राजे सिंधिया ने विभागीय अधिकारियों के साथ बैठक में खेलो MP यूथ गेम्स की तैयारियों की समीक्षा करते हुए कहा कि खेलो MP यूथ गेम्स सभी बावन जिलों में होगा। तीन चरणों में जिला, संभाग और राज्य स्तर पर 24 खेलों और एथलेटिक्स में 18 वर्ष से कम आयु के युवा अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करेंगे। राज्य स्तर पर एथलेटिक्स और शूटिंग प्रतियोगिताएँ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स शिवपुरी में होंगी। भोपाल के टीटी नगर स्टेडियम में boxing, taekwondo, judo, fencing, tennis, बड़ी झील में कयाकिंग, कैनोइंग और रोइंग तथा तरण पुष्कर भोपाल में तैराकी प्रतियोगिताएँ होंगी।
बालाघाट, उज्जैन सहित अन्य शहरों में भी मुकाबले होंगे। व्यक्तिगत खेलों में प्रथम स्थान वाले खिलाड़ी को इक्यावन हजार, द्वितीय को इकतीस हजार और तृतीय स्थान विजेता को इक्कीस हजार का पुरस्कार दिया जाएगा। दलीय खेलों में प्रथम स्थान विजेता को पांच लाख, द्वितीय स्थान विजेता को तीन लाख और तृतीय स्थान विजेता को दो लाख रुपए का पुरस्कार दिया जाएगा। बात मौसम की। प्रदेश में सभी क्षेत्रों में पिछले 24 घंटों के दौरान बारिश हुई है। पन्ना में सबसे ज्यादा 21 सेंटीमीटर और पठारी में 16 सेंटीमीटर वर्षा रिकॉर्ड की गई। मौसम विभाग ने आज के लिए 18 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी है। साथ ही अगले तीन दिनों में प्रदेश के कई जिलों में भारी बारिश की संभावना जताई है। वरिष्ठ मौसम वैज्ञानिक ममता यादव ने बताया कि उत्तर प्रदेश, गुजरात के तट और ओडिशा के पास तीन जगह ऊपरी हवा में चक्रवाती परिसंचलन जारी है। इस वजह से अरब सागर और बंगाल की खाड़ी से नमी आ रही है, जिसके असर से तीन दिन बाद एक स्ट्रांग सिस्टम एक्टिव हो रहा है। इसके असर से पूरे प्रदेश में दो दिन बाद बारिश का दौर तेज होगा। अब कुछ समाचार संक्षेप में। खंडवा में मशहूर गायक किशोर कुमार का जन्मदिन 4 अगस्त को गौरव दिवस के रूप में मनाया जाएगा। इस अवसर पर आयोजित कार्यक्रमों की तैयारी को लेकर किशोर सांस्कृतिक प्रेरणा मंच की साधारण सभा की बैठक आज होगी। इंदौर नगर निगम देश का पहला ईपीआर क्रेडिट अर्जन करने वाला नगरीय निकाय बन गया है। कार्बन क्रेडिट अर्जित करने के बाद इंदौर नगर निगम ने केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के ईपीआर पोर्टल पर पंजीकृत होने वाला भारत का पहला यूएलबी बनकर वेस्ट टू वेल्थ की अवधारणा को आगे बढ़ाया है। मध्यप्रदेश गौ संवर्धन बोर्ड के अध्यक्ष अखिलेश्वरानंद गिरी आज मंदसौर में जिला गोपालन और पशुधन संवर्धन समिति की बैठक लेंगे। वित्तीय साक्षरता को बढ़ावा देने के लिए धार जिले में कल शासकीय उत्कृष्ट हायर सेकेंडरी स्कूल में विद्यार्थियों के लिए प्रश्नोत्तरी कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें वित्तीय साक्षरता, भारतीय रिजर्व बैंक, बैंकिंग प्रणाली, जी ट्वेंटी आदि से संबंधित प्रश्न पूछे गए। एकीकृत शासकीय कन्या उच्चतर माध्यमिक विद्यालय बीकानेर की छात्रा साक्षी सेन व प्रीति चौहान प्रथम रहीं। और आगरमालवा कलेक्टर कैलाश वानखेड़े ने अधिकारियों को निर्देश दिए कि जिले में स्कूल छात्रावास में जन्म प्रमाण पत्र और जाति प्रमाण पत्र के अभाव में किसी भी बच्चे का प्रवेश नहीं रोका जाए। अंत में बुलेटिन के मुख्य समाचार एक बार फिर। मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 10 जुलाई को लाड़ली बहना योजना की दूसरी किस्त जारी करेंगे। सीधी में अमानवीय कृत्य के आरोपी को रासुका के तहत गिरफ्तार किया गया, उसके अवैध निर्माण को भी गिराया गया। खेलो MP यूथ गेम्स सितंबर माह में प्रदेश के विभिन्न शहरों में होंगे और मौसम विभाग ने 18 जिलों में भारी बारिश की चेतावनी दी। इस बुलेटिन में इतना ही। दीजिए इजाजत। नमस्कार।